नमस्कार दोस्तों, Choti Choti Baate channel पे आपका स्वागत है। लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे अभी क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे पीले काले दांतों को सिर्फ 10 मिनट में सफ़ेद और चमकदार बनाने के घरेलू उपाय। दोस्तों, दांत किसी के भी चेहरे की सुंदरता में चार चांद लगाने का काम करते हैं। जब आप किसी को भी अपनी प्यारी मुस्कान पास करते हो तो दांत उसका अहम हिस्सा होते हैं। ऐसे में यदि आपके दांत पीले गंदे हो तो मुस्कान का सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है। pile danto ko सफ़ेद करने के लिए कई लोग डेंटिस्ट के पास भी जाते हैं, लेकिन आपको डेंटिस्ट की मोटी फीस भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको घर पर उपलब्ध चीज़ों से ही अपने pile danto ko सफ़ेद करने के नुस्खे बताएंगे। दोस्तों, करीबन सत्तर परसेंटेज लोग दांतों के पीलेपन से परेशान हैं, क्योंकि दांतों के पीलेपन का हमारे व्यक्तित्व पर बहुत ही नकारात्मक असर पड़ता है। जैसे ही कोई व्यक्ति किसी के दांतों को पीला और काला देखता है तो उसके मन में यह विचार आते हैं कि यह व्यक्ति तंबाकू, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग आदि नशीली चीज़ों का सेवन करता होगा और उसके और भी कई पर्सनालिटी पे बुरे असर पड़ते हैं। इससे पहले कि हम दांतों को सफ़ेद करने की विधि देखें, उसके बारे में जानें, हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर दांत काले पीले क्यों हो जाते हैं, दांत पीले और कालेपन का कारण क्या है। बहुत से व्यक्तियों के साथ ऐसा होता है कि वह ब्रश रोज़ाना और सही समय से करते हैं, लेकिन फिर भी उनके दांतों का पीलापन साफ नहीं हो पाता। इसके पीछे दो मुख्य कारण हो सकते हैं, एक जेनेटिक्स और दो ज़्यादा कॉफ़ी और चाय पीना। दोस्तों, कुछ लोगों का दांतों का पीलापन विटामिन्स की कमी के कारण भी हो सकता है। दांतों का पीलापन और दांत साफ न होने के पीछे सबसे नॉर्मल कॉज, सबसे सामान्य कारण होता है ज़्यादा चाय और कॉफ़ी पीने का। चाय और कॉफ़ी हमारे दांतों पर पीलेपन की परत चढ़ा देते हैं, इसलिए चाय कॉफ़ी पीना बहुत कम कर दें। धूम्रपान करना भी दांतों और होठों को प्रभावित करता है। उम्र बढ़ने के साथ-साथ भी दांतों में पीलापन आने लगता है। ज़्यादा चॉकलेट खाने से, मुंह में लार की कमी होने से, ज़्यादा फ्लोराइड का सेवन करने से, जेनेटिक फैक्टर्स, रात को खाना खाने के बाद तुरंत सो जाना, ब्रश ठीक से नहीं करना, ये सब दांत पीले होने के मुख्य कारण हैं। दांतों को पीला होने से कैसे बचाएं? चाय कॉफ़ी का सेवन कम कर दे, सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले ब्रश करें, हमेशा ब्रश धीमी गति से ही करें और ज़्यादा पानी पिए।
तो चलिए दोस्तों जानते हैं पीले दांतों को सफ़ेद करने के घरेलू उपाय। पहला है, यदि आपके दांतों में पीलेपन के साथ दाग धब्बे भी हैं तो यह उपाय अपनाएं। एक कप पानी लेकर उसमें आधा चम्मच सिरका मिला दें। अब इस मिश्रण को अच्छे से मिलाकर टूथब्रश की सहायता से दांतों की सफाई करें। दांतों का पीलापन दूर होने के साथ-साथ ये सारे दाग धब्बे भी चले जाएंगे। दूसरा उपाय है, यदि आप अपने दांतों को चमकदार बनाना चाहते हैं तो नींबू के रस में थोड़ा सा नमक मिलाकर उसे टूथब्रश की सहायता से दांतों पर लगाएं। ऐसा रोज़ाना करने से दांतों में चमक आ जाती है। तीसरा है, एक कटोरी में थोड़ा पानी लेकर उसमें चुटकी भर नमक और एक चम्मच मीठा सोडा मिला लें। अब इस मिश्रण को दांतों पर हल्के हाथों से रगड़ें। ऐसा करने से दांतों का कालापन दूर होता है। चौथा है, सरसों के तेल में पिसी हल्दी, नमक मिलाकर पेस्ट तैयार कर ले। अब इस पेस्ट को उंगली या टूथब्रश से दांतों पर लगाएं। ऐसा करने से ना सिर्फ पीले दांत सफ़ेद होंगे बल्कि कमज़ोर और हिलते दांत मजबूत भी बनेंगे। पांचवा है, संतरे के छिलके और तुलसी के पत्तों को सुखा ले। अब इनका पाउडर बनाकर रोज़ाना दांतों की मालिश करें। दांत सफ़ेद और चमकदार बन जाएंगे। छठा है, नींबू का रस और पानी से रोज़ाना कुल्ला करें। इससे ना सिर्फ दांत सफ़ेद होंगे बल्कि आपकी सांसों की बदबू भी चली जाएगी। सातवां है, नारियल और जैतून के तेल को समान मात्रा में मिलाकर रोज़ाना उंगली से दांतों की मालिश करें। दांत मोती जैसे चमकदार बन जाएंगे।